आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Friends, welcome. So the question is the relationship between sea anemone and hermit crab is called protocooperation. So guys हमें बताना है कि ये जो स्टेटमेंट है करेक्ट है नहीं, ठीक है। सो गाइस हम समझते हैं फ़र्क बिटवीन म्यूचुअलिज्म एंड protocooperation, ठीक है। सो गाइस बेसिकली म्यूचुअलिज्म जो होता है और protocooperation जो होता है, इन दोनों ही इंटरेक्शन में दोनों ही स्पीशीज़ को बेनिफिट होता है जो इस रिलेशन में इन्वॉल्व है, ठीक है। लेकिन डिफरेंस इतना हो जाता है गाइस, यहाँ पर डिफरेंस इतना हो जाता है कि म्यूचुअलिज्म में जो होता है दोनों स्पीशीज़ जो होती हैं उनका सर्वाइवल एक दूसरे पर डिपेंडेंट रहता है, वाइल protocooperation में क्या रहता है दोनों स्पीशीज़ को बेनिफिट तो मिलता है लेकिन उनके इंटरेक्शन से उनका सर्वाइवल इफेक्ट नहीं होता। मतलब वो दोनों स्पीशीज़ अगर अलग भी हो जाए तो एक दूसरे के सर्वाइवल को वो इफेक्ट नहीं करती। लेकिन यहाँ पर क्या होता है म्यूचुअलिज्म जो होता है वो उनका लाइफ लॉन्ग रिलेशन है, ठीक है। तो अगर एक स्पीशीज़ भी, एक स्पीशीज़ को अगर कुछ हो जाता है तो दूसरी स्पीशीज़ इवेंचुअली उसका सर्वाइवल इफेक्ट होता है, ठीक है। सो, इसमें क्या हो रहा है, sea-anemone जो होता है वो कहाँ पाया जाता है, वो hermit crab के बैक पे पाया जाता है। अब sea-anemone क्या प्रोवाइड कर रहा है hermit crab को प्रोटेक्शन, क्योंकि जो स्टिंगिंग टेंटिकल्स रहते हैं sea-anemone के, उससे सारे उसके जो प्रेडेटर्स होंगे hermit crab के वो दूर रहेंगे, ठीक है। तो इससे मिल रहा है प्रोटेक्शन। वाइल hermit crab क्या प्रोवाइड करवा रहा है, hermit crab प्रोवाइड करवाता है फूड। किस तरीके से, क्योंकि जो जो hermit crab जिस पर भी फीड करता है तो रिमेनिंग जो फूड पार्टिकल्स होते हैं वो गिरते हैं, तो sea-anemone उन पर फीड करता है। तो यहाँ पे sea-anemone को मिल रहा है फूड। ऑल्सो जो sea-anemone होते, होते हैं वो बहुत ही कम मोटाइल होते हैं, ठीक है। तो एक एडेड बेनिफिट है कि वो उसके बैक पर मिल जाते हैं तो they just get a ride, ठीक है। तो ये एक बेनिफिट है। अब यहाँ पर क्या है, जो इंटरेक्शन है ये इनका कैसा रहता है कि अगर दोनों साथ हैं तो दोनों को बेनिफिट होगा, and if they are not together तो यहाँ पर ना ही तो उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा उनके सर्वाइवल पे। तो ये जो स्टेटमेंट है बिल्कुल करेक्ट है। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।